Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein Isha mam और शांतनु सर सब कुछ छोड़ छाड़ कर पहुंचने वाले हैं अपने बेटे Ishan के पास और उसको समझाने की कोशिश करने वाले हैं कि जब वो savi से प्यार करते हैं तो savi से ही शादी करें, रीवा से शादी कर कर इस तरह अपनी ज़िंदगी बर्बाद न करें। लेकिन Ishan उस उनकी बात नहीं मानता। Isha mam savi को भी काफ़ी समझाने की कोशिश करने वाली है, लेकिन savi भी अपने फैसले से पीछे नहीं हटती। अब Isha mam को फाइनली पता चल गया है यह सब अक्का साहिब का करा धरा है। अक्का साहिब ने Ishan को कसम दे रखी है और Ishan के दिमाग में यह बात डाल दी है कि वह रीवा के साथ बार-बार इस तरह गलत नहीं कर सकता। रीवा Ishan की जिम्मेदारी है, इसलिए Ishan को रीवा से ही शादी करनी होगी। अब Isha mam है वो रीवा से बात करने वाली है और रीवा को बताने वाली है कि savi और Ishan दोनों ही एक दूसरे से प्यार करते हैं। देखना ये होगा कि रीवा Isha mam की बात मानती है या नहीं।